बीजीबी किचन में आपका स्वागत है दीवाली में सब मीठा खाते है वैसे नमकिन भी खाते है तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ गार्लिक सेव याने लहसुन की सेव लहसुन सेव के लिए मैंने पंदरा लहसुन की कलिया चार टेबल स्पून पानी में पेस्ट कर ली है अब हमें इस पेस्ट को छान लेना है इस पेस्ट में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है यह च्छान कर हो गया है हम सेव बना लेते हैं इस बॉल में लेंगे दो कप बेसन इसमें डालेंगे एक टीजपन लाल मिरज का पाऊडर वन फोट टीजपून हलदी वन फोट टीजपून जीरा पाऊडर और नमक स्वाधानुसार दो टीस्पून तेल डालेंगे अब हलके हाथ से इसे मिक्स करेंगे अब डालेंगे लेसून की पेस्ट जो हमने छान ली है दो बारा मिक्स करेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे और सौफ्ट आटे जैसा डो बना लेंगे ये डोर रेडी है यहां मैंने सेव बनाने का मोल्ड लिया है जिसके अंदर मैं थोड़ा तेल लगाने वाली हूँ ताकि हमारा डो अंदर ना चिपके ये होल वाली सेव की प्लेट है उसे भी तेल लगा लेते हैं इस मोल्ड में डालेंगे अब डालेंगे हमारा डो आधा करके डालेंगे इसका लिवर पूश करेंगे और इसे बंद कर देंगे तेल गरम हो चुका है ये मोल्ड में से हम तेल में सेव फ्राय करेंगे एक्स्ट्रा डो निकाल दीजिए अब इसे लाइट ब्राउन कलर तक फ्राय करेंगे एक साइड से पलट देंगे ये फ्राय हो चुकी है टीशू पेपर पे निकाल लेते हैं हमारी गार्लिक से व्रेडी है आपाइब से ब्राइब सेंगे ये ब्राइब से ब्राइब प्राइब अंगड़ लेगाईब अंगड़ यह लहसुन किसेव बहुत ही क्रिस्प है और बनाने में बहुत ही आसाम तो इसे जरूर बना के देखिए और सब्सक्राइब करें दिवाले की हार्दिक शुप कामना है